प्रोस्टेट ग्लैंड की समस्या आज के टाइम में पुरुषों के लिए काफ़ी कॉमन समस्या होती जा रही है और ये समस्या इतनी गंभीर हो जाती है कि आ, पुरुषों को यूरिन के लिए या पेशाब के लिए जाने में काफ़ी तकलीफ होती है। बार बार ऐसा लगता है कि यूरिन आएगा और आता नहीं है, रात को बार बार ये परेशानी होना। इसके साथ ही आ, आज की वीडियो में हम जानेंगे सारा प्रोस्टेट के लिए कौन कौन से योगासन कर सकते हैं। सभी योग साधकों को मेरा नमस्कार, मैं आपका स्वागत करती हूँ Yoga Wellness पर। प्रोस्टेट जो ग्लैंड है वो सिर्फ पुरुषों में पाई जाती है और ये अखरोट के आकार की एक ग्रंथि होती है जो पेशाब की नली को चारों तरफ से घेरे होती है। पहले उम्र बढ़ने के साथ साथ क्या होता है कि ये ग्रंथि बड़ी होने लगती है, इसका साइज बड़ा होने लगता है, जिससे ये पेशाब की नली पे दबाव डालती है और जब आप यूरिनेशन के लिए जाते हैं तो वो काफी पेनफुल हो जाता है, असहनीय दर्द होता है। और अगर टाइम से इसका इलाज नहीं किया गया तो धीरे धीरे जाकर पहले किडनी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आएंगी, यूरिनरी ट्रैक्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आएंगी, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होगी और अगर बहुत लंबे समय तक ये प्रॉब्लम आपको रह गई तो ये प्रोस्टेट कैंसर का भी रूप ले सकता है। पहले के टाइम में ये समस्या पचपन साठ के बाद पुरुषों को हुआ करती थी, लेकिन आजकल के टाइम में पैंतीस चालीस की उम्र में ही ये प्रॉब्लम पुरुषों में देखने को मिलती है। इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं। सबसे बड़ा कारण है लाइफस्टाइल का ठीक नहीं होना, खान पान ठीक नहीं होना, जिससे हार्मोनल इम्बैलेंसेस हो जाते हैं और ये प्रोस्टेट ग्लैंड इनलार्ज होने लगती है। इसके साथ ही स्ट्रेस काफी रहता है, तनाव, चिंता लाइफ में काफी ज्यादा है। इन सब कारणों से हार्मोनल इम्बैलेंस होगा और वो सीधा आपके प्रोस्टेट ग्लैंड पर असर डालते हैं। तो आज के वीडियो में मैं जो योगासन बताऊंगी वो आपको करने हैं, तो निश्चित ही आपको प्रोस्टेट ग्लैंड को ठीक करने में हेल्प मिलेगी। और जिनको प्रोस्टेट की समस्या नहीं है वो भी इन आसन को करना शुरू कर दें, जिससे उनको फ्यूचर में कभी भी ये समस्या नहीं हो। तो देखते हैं कौन कौन से आसन करेंगे और जो आज के आसन है वो बुजुर्ग भी आसानी से कर सकते हैं, उसमें कोई परेशानी नहीं है। सबसे पहला आसन है हमारा बद्ध कोणासन। कैसे करेंगे? अपने पैर को आगे की तरफ फैला ले इस तरीके से, राइट लेग बेंड करें और अपने पैरों के पास जितना पास ला सकते हैं लेके आए, लेफ्ट लेग बेंड करें और जो दोनों पैरों के तलवे हैं उन्हें आपस में इस तरीके से मिला दें। आप इतना पास ला सकते हैं, इतना पास ले आइए। शुरुआत में यहाँ है, यहाँ रखिए, जितना आपके पास आ जाए उसका पास लेके आए। हाथों से अपने पैरों की उंगलियों को इस तरीके से पकड़ लें। कमर आपको बिल्कुल सीधी रखनी है। आप ये भी कर सकते हैं, एक बार पीछे हाथ रखें और इस तरीके से चेस्ट को ओपन करें, कमर को सीधा करें और फिर हाथों को यहाँ रख लें और फ्लिप करें इस तरीके से। पैरों को ऊपर नीचे जितना कर सकते हैं तितली की तरह, तितली आसन, इस तरीके से फ्लिप करते रहे। ये हमारे पेल्विक एरिया में ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ाता है, जिससे इस एरिया की मसल्स जो हैं वो स्ट्रेंथन होती हैं। और एक मिनट तक आपको इस तरीके से फ्लिप करना है। फिर क्या करना है, अपने हाथों को यहाँ रख दें, इनहेल करें और एक्सहेल करते हुए धीरे धीरे आगे की तरफ जाएं। जितना आपकी बॉडी अलाउ करती है, अगर बॉडी ने यहाँ तक अलाउ किया यहाँ रुक जाएं और आगे जा सकते हैं। अपनी एल्बो को मैट पे टिका दे और आगे जाएं, और इसके आगे भी जा सकते हैं तो हाथों को आगे ले जाके अपना पूरा मैट पे सिर को टिका दें। इस पोजीशन में आने के बाद नॉर्मल सांसें लेंगे, इनहेल एक्सहेल करते रहेंगे और कम से कम थर्टी सेकंड यहाँ रुकने की कोशिश करें जिस भी स्थिति में आप हैं। और जब थर्टी सेकंड हो जाए तो इनहेल करते हुए हाथों के द्वारा इस तरीके से चलते हुए वापस आ जाएं। तो ये है बद्ध कोणासन का अभ्यास। अभी तीसरे नंबर पर मैं बताऊंगी जो इस तरीके से इसको नहीं कर सकते बैठ के, लेट के कैसे करें। लेकिन उससे पहले एक आसन और करेंगे अपना जानु शीर्षासन का अभ्यास। क्या करेंगे, हम बद्ध कोणासन में बैठे हुए हैं, यहीं से अपनी राइट लेग को इस तरीके से सीधा कर दें और जो लेफ्ट फुट है इसको अपने जितना ग्रोइन एरिया के पास ला सकते हैं ले आए और जो टोज है उन्हें अपनी तरफ खींचे इस तरीके से। अब हाथ यहाँ रखे हुए हैं, इनहेल कर ले, इनहेल कर लिया, एक्सहेल करके आगे की तरफ जाए, हाथों को चलाएं ऐसे। जो बुजुर्ग लोग हैं वो ज्यादा नहीं झुक पाएंगे, अगर इतना झुक पाते हैं तो इतना ही ठीक है। मैं साइड से भी दिखा देती हूँ। लेकिन कमर आपको, कमर ऐसे नहीं करनी है, कमर और चेस्ट आप खोल के रखेंगे बिल्कुल। तो इतना गए इतना ही रुके, ये काम आपको एक्सहेल करते हुए करना है। आप आगे जा सकते हैं, आगे जाए, धीरे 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 अपने हाथों को आगे ले जाएं और पैर के पंजे को पकड़ के अपने सिर को घुटने से मिला दें। इस स्थिति में भी तीस सेकंड रुके हैं आप, और जब तीस सेकंड हो जाए इनहेल करते हुए वापस आ जाएं। दूसरे पैर पे भी इसको रिपीट करेंगे। राइट लेग को वापस लेके आए, लेफ्ट लेग को सीधा कर दिया और लेफ्ट पंजे को अपनी तरफ खींचा, हाथ यहाँ रखे, इनहेल किया और एक्सहेल करते हुए धीरे धीरे स्लाइड करते हुए, पैनिक नहीं करना है, आप जितना आगे जा पाए उतना ही जाए। बॉडी इतना अलाउ करती है, इतना इतना अलाउ करती है, इतना जितना बॉडी आपको परमिशन दे। और पोज में रुकने के दौरान आप नॉर्मल ब्रीदिंग करेंगे। वापस तीस सेकंड रुकने के बाद इनहेल करते हुए वापस आ जाए। दोनों पैरों को फिर से बद्ध कोणासन में ले आए और एक बार फिर से इस तरीके से ज्वाइन करके पैरों को फ्लिप करें।
इस सीरीज को आपको तीन बार रिपीट करना है। बद्धकोणासन में पैरों को फ्लिप किया, फॉरवर्ड बेंडिंग की और फिर जानु शीर्षासन किया, एक बार राइट लेग से, एक बार लेफ्ट लेग से, फिर तीसरी बार रिपीट करना है। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट आसन है वो है हमारा मलासन। मलासन कैसे करेंगे? इस तरीके से अपने पैरों को खोल दें। अगर आप ऐसे नहीं बैठ सकते, एक योगा ब्लॉक ले लें और अपने हिप्स के नीचे उसे टिका के आराम से ऐसे बैठें, क्योंकि जो बुजुर्ग है या आजकल काफी यंगस्टर्स भी हैं, उनके हिप जॉइंट ओपन नहीं होते हैं, तो उनको इस तरीके से बैठने में काफी प्रॉब्लम होती है। और क्या करना है, अपनी एल्बो से इस तरीके से नीज को बाहर की तरफ पुश करें और हाथों को नमस्ते में ले आए अपने हार्ट के आगे। कमर बिल्कुल सीधी रखें और अगर ब्लॉक की जरूरत नहीं है तो इसे रिमूव कर दें और इस तरीके से इस आसन में बैठे हुए नॉर्मल सांसें लेते रहें, इनहेल करते रहें, एक्सहेल करते रहें। ये पेल्विक एरिया में ब्लड फ्लो को काफी हद तक बढ़ा देता है और जितनी भी आपकी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, पुरुषों में ही नहीं महिलाओं में भी, उसके लिए ये काफी लाभकारी है। कब्ज को तो ये बिल्कुल खत्म कर देता है। तो इस आसन में कम से कम एक मिनट आप बैठेंगे और इनहेल एक्सहेल करते रहेंगे। इस आसन को भी आपको तीन बार रिपीट करना है। तीसरा आसन है हमारा, उसके लिए हम कमर के बल लेट जाएंगे। तीसरा आसन है हमारा सुप्त बद्ध कोणासन। जो फर्स्ट बद्ध कोणासन नहीं कर सकते वो इसको करें, और जो उसको कर सकते हैं इसको भी करें। और ये आप अपने बेड पे सोने से पहले भी कभी भी कर सकते हैं। क्या करेंगे, राइट लेग को इस तरीके से फोल्ड किया और लेफ्ट लेग को इस तरीके से फोल्ड किया, जैसे हमने बद्ध कोणासन में किया था, बैठे हुए लेटे हुए कर लिया है। दोनों पैरों के तलवों को आपस में मिला लिया है। अब क्या करना है, पहले पैरों को अच्छे से खोल लें। किसी के यहाँ तक होंगे, किसी के इतने होंगे, जिसके जितने खुल जाए उतने खोले। और अच्छे से थाई से पे प्रेस करके नीचे की तरफ प्रेस करें, अच्छे से खोले। और फिर क्या करना है, इस तरीके से क्लोज ओपन और इनहेल एक्सहेल करते रहे, close open close open close open close open. ये कम से कम बीस पच्चीस बार आप दोहराएंगे। और ये जितने भी आसन हमने किए हैं ये प्रोस्टेट ग्लैंड के लिए तो लाभकारी है ही, बाकी पूरे रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के लिए काफी लाभकारी आसन है। तो इस तरीके से इसको एक सेट में बीस से पच्चीस बार करेंगे और इसको भी आप तीन बार रिपीट करेंगे।
अगला आसन है हमारा अर्ध पवन मुक्तासन। कैसे करेंगे? कमर के बल लेटे हुए हैं, अपनी राइट लेग को इस तरीके से लेके आएंगे और घुटने के यहाँ से इस तरीके से इसको होल्ड करेंगे और अपने पेट की तरफ अच्छे से दबा के रखेंगे। जो हमारे टो है उन्हें बाहर की तरफ ऐसे खींचेंगे। जो आपकी थाइज है, जांघ है, उसका आपके पेट पर दबाव पड़ना चाहिए। इतनी पोजीशन तो सबको करनी है। उसके बाद जो कैपेबल है, जिसकी बैक में कोई इश्यू नहीं है, वो इनहेल करे और फिर एक्सहेल करते हुए अपने सिर को अपने घुटने की तरफ लेके आए। जितना आप आ पाए उतना आ जाए, यहाँ रुक लें दस से पंद्रह सेकंड के लिए और फिर इनहेल करते हुए वापस चले जाए। लेग को रिलीज कर दे। इसी तरीके से दूसरी लेग पे करेंगे। अपनी थाइस से पेट को प्रेस किया, टोस को बाहर की तरफ खींचा, इनहेल किया और एक्सहेल करते हुए सिर को घुटने की तरफ लाए। अर्ध पवन मुक्तासन। स्टे के दौरान नॉर्मल सांसें लेते रहें, छोड़ते रहें और फिर इनहेल करते हुए वापस आ जाएं। ये हुआ अर्ध पवन मुक्तासन। तीन बार राइट लेग पे और तीन बार लेफ्ट लेग पे करना है आपको। लास्ट आसन करेंगे अपना मरकटासन। कैसे करेंगे? पैरों को घुटनों से फोल्ड कर दिया ऐसे, और फिर क्या करना है आपको, जो हाथ हैं उनको ऐसे अपने शोल्डर के बराबर में खोल दे। पैरों में कंधों जितना डिस्टेंस कर ले, जितने कंधे हैं उतने ही आपकी हील्स में डिस्टेंस हो। इनहेल करें और एक्सहेल करते हुए राइट साइड में ट्विस्ट करें और गर्दन जाएगी आपकी लेफ्ट साइड में। इनहेल करते हुए वापस, एक्सहेल करते हुए लेफ्ट साइड में जाएं और गर्दन जाएगी आपकी राइट साइड में। इनहेल वापस और फिर एक्सहेल करते हुए राइट साइड, गर्दन लेफ्ट साइड में। इनहेल वापस, एक्सहेल करते हुए लेफ्ट साइड में और गर्दन राइट साइड में, और इनहेल वापस। मैंने दो दो बार किया है, आपको ये करना है पंद्रह बार राइट साइड में और पंद्रह बार लेफ्ट साइड में। और इसके बाद शवासन में लेट के रेस्ट जरूर करें और इसको भी आप तीन बार रिपीट करें। तो ये हो गए हैं हमारे आज के योगासन, जो कि आपकी प्रोस्टेट ग्लैंड को, प्रोस्टेट ग्रंथि को ठीक करने में आपकी मदद करेंगे। ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करके मेरे चैनल योगा वेलनेस को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें।